नमस्कार, nagpur_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
Al Aziz education and social welfare multipurpose society की ओर से गणतंत्र दिवस पर ध्वजारोहण किया गया। संस्था अध्यक्ष हाजी मोहम्मद शोएब कुरैशी की प्रमुख उपस्थिति में संस्था सचिव अब्दुल अमानी कुरैशी ने राष्ट्रीय ध्वज फहराकर सलामी दी। इस अवसर पर संस्था के पदाधिकारी मंगेश चोपड़े, हम्माद कुरैशी, सैयद जाहिद, ऋषि दीवाने, इफ्तिखार कुरैशी, सलमान कुरैशी उपस्थित थे। उपस्थित पदाधिकारियों ने एक दूसरे को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देते हुए आशा व्यक्त की कि यह राष्ट्रीय पर्व देशवासियों के लिए खुशहाली और समृद्धि का संदेश लेकर आए। आज़ादी के महोत्सव वर्ष के अंतर्गत विदर्भ के तेरह लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स द्वारा गणमान्य अतिथियों व सदस्यों की उपस्थिति में अध्यक्ष अश्विन प्रकाश जी अग्रवाल मेहाड़िया द्वारा बड़े हर्षोल्लास के साथ ध्वजारोहण कर तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह आनंद के साथ मनाया गया। इस अवसर पर बड़ी संख्या में एनवीसीसी के पदाधिकारी तथा सदस्यगण उपस्थित थे। कार्यक्रम के दौरान कोविड प्रोटोकॉल का पूर्ण अनुशासन से पालन किया गया। जिले में ऑक्सीजन, बेड, दवाएं, मेडिकल मैन पावर सब कुछ उपलब्ध है। हालांकि जब तक नागरिक कोरोना प्रोटोकॉल का पालन नहीं करेंगे तब तक मरीजों और मौतों की संख्या पर काबू नहीं पाया जा सकता है। इसलिए जन सहयोग से ही कोरोना पर विजय पाना संभव है। इस आशय के विचार ऊर्जा राज्य मंत्री एवं Nagpur जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने व्यक्त किए। बहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर कस्तूरचंद पार्क में झंडा फहराने के बाद उन्होंने अपने भाषण में जनता को संबोधित किया और जिला प्रशासन की तमाम उपलब्धियों पर प्रकाश डाला। राज्य सरकार के निर्देशानुसार इस वर्ष सीमित उपस्थिति के साथ ध्वजारोहण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसलिए कार्यक्रम में ध्वजारोहण, पालक मंत्री के भाषण समेत पुलिस बैंड दस्ते का राष्ट्रगान, दस्ते की सलामी और पुरस्कार वितरण समारोह तक ही कार्यक्रम सीमित रहा। साढ़े नौ बजे पालक मंत्री ने झंडा फहराया। इसके बाद पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने भारतीय संविधान के कुछ तथ्यों को पढ़ा। अपने भाषण में पालक मंत्री ने कोरोना महामारी पर काबू पाने के लिए नागरिकों से सहयोग करने और नियमों का पालन करने की अपील की। जब तक बहुत जरूरी न हो तब तक लोग घर से बाहर न निकले, पालक मंत्री ने आह्वान करते हुए कहा। गणतंत्र दिवस की बहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर जिलाधिकारी कार्यालय परिसर में ध्वजारोहण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कलेक्टर आर विमला ने झंडा फहराया। मान्यवरों द्वारा पुलिस विभाग के अधिकारियों और बहादुरी पदक विजेताओं की सराहना की गई। इस अवसर पर अपर कलेक्टर शिरीष पांडे, निवासी उपजिलाधिकारी विजया बानकर, उपजिलाधिकारी चुनाव मीनल कलास्कर, आपदा प्रबंधन अधिकारी अंकुश गावंडे के साथ साथ तमाम उपजिलाधिकारी, तहसीलदार, जिलाधिकारी कार्यालय के अधिकारी और कर्मचारीगण उपस्थित थे।
बुधवार को वन भवन में हर्षोल्लास से गणतंत्र दिवस मनाया गया। प्रधान मुख्य वन संरक्षक जी साई प्रकाश ने ध्वजारोहण किया। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत राज्य के संरक्षित क्षेत्रों में 75 महीनों से अधिक समय तक वन्य जीवों के संरक्षण में अमूल्य योगदान के लिए वन विभाग के 415 अधिकारियों और कर्मचारियों को सम्मानित किया गया। अतुल देवकर, सहायक वन संरक्षक, Pench tiger reserve, N R Gawande, one range अधिकारी, बोर टाइगर रिजर्व, वनपाल P S Vaidya, B S Ikhar, वनरक्षक उमरेड करांडला, सैंक्चुअरी सुनील निचंते, वन विभाग स्टाफ पेंच टाइगर रिजर्व आदि वन विभाग के अधिकारियों और कर्मचारियों का राज्य के मुख्य वन संरक्षक जी साई प्रकाश द्वारा सम्मान पत्र देकर सत्कार किया गया। श्री महेश्वर वानप्रस्थ आश्रम उज्ज्वल गौरक्षण परिसर बहादुरा में गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में ध्वजारोहण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। डीसीपी जोन थ्री लोहित मतानी के हाथों ध्वजारोहण हुआ। आश्रम के सभी वरिष्ठ रहिवासियों ने हर्षोल्लास और उत्साह से गणतंत्र दिवस मनाया। मतानी ने ध्वजारोहण के उपरांत आश्रम निवासी वरिष्ठ नागरिकों को उपहार दिया एवं उनके साथ समय बिताया। कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए न्यूनतम उपस्थिति में कार्यक्रम का आयोजन किया गया। सरला सोमानी, मधु सारडा, किरण मुंदड़ा, अजय नबीरा, अशोक सोमानी एवं रमाकांत सारडा आदि आश्रम के पदाधिकारी गण ने कार्यक्रम के सफल आयोजन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। वैशाली यूथ एसोसिएशन वैशाली नगर Nagpur की ओर से हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी गणतंत्र दिवस का कार्यक्रम हर्षोल्लास से मनाया गया। इस कार्यक्रम में वैशाली नगर के रहवासी पुरुषोत्तम वरियानी, रविंद्र बारापात्रे, देवेंद्र राय, ठाकुर वरियानी, ललित बारापात्रे, दिनेश यादव, रविकांत चौरसिया, गणवीर वानखेड़े, सचिन गिदवानी, अमित वरियानी, गोपाल राय व कॉलोनी के सभी निवासी व बच्चे उपस्थित थे। नवनिर्माण बहुउद्देशीय संगठना की ओर से गणतंत्र दिवस हर्षोल्लास और उत्साह से मनाया गया। इस अवसर पर महापौर दयाशंकर तिवारी मुख्य अतिथि के तौर पर उपस्थित थे। संस्था के संस्थापक अध्यक्ष रवि घाड़गे पाटिल ने संस्था द्वारा अमल में लाई जा रही जनकल्याणकारी योजनाओं एवं जरूरतमंदों को दी जा रही मदद पर प्रकाश डाला। संस्था के अध्यक्ष मनोज मालवी ने प्रास्ताविक भाषण दिया। रमन पैगवार ने अपने विचार रखे। इस अवसर पर डॉक्टर शालिग्राम चरडे, अज्जू अग्रवाल, ममता बाजपेयी, फिरोज खान, गोपाल पटनम, वसीम खान, नफीसा मैडम, उषा मशीदकर, राजू अस्वले, अलीम खान, प्रदीप बांगरे, रिजवान अंसारी, एडवोकेट मनीष गौर, रवि गौर, दिलीप शाहू, शैलेंद्र, बिट्टू, हेमंत उपाध्याय आदि संस्था के पदाधिकारीगण उपस्थित थे। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी Nagpur शहर व ग्रामीण की ओर से बुधवार को गणेशपेठ स्थित पार्टी कार्यालय में हर्षोल्लास से गणतंत्र दिवस मनाया गया। शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे और ग्रामीण जिलाध्यक्ष बाबा गुजर द्वारा ध्वजारोहण किया गया। इस अवसर पर सभी राकापा प्रदेश पदाधिकारी, शहर पदाधिकारी व कार्यकर्तागण उपस्थित थे। कार्यक्रम के दौरान कोविड प्रोटोकॉल का पूर्ण अनुशासन से पालन किया गया।
आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पाचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
बहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर जिला व सत्र न्यायालय के प्रांगण में प्रमुख जिला व सत्र न्यायाधीश श्रीनिवास बी अग्रवाल के हाथों ध्वजारोहण किया गया। इस अवसर पर पुलिस टीम व उपस्थित सभी मान्यवरों ने राष्ट्रध्वज को सलामी दी। इस अवसर पर जिला न्यायाधीश आसिम आजमी, जिला न्यायाधीश लाडेकर, जिला न्यायाधीश S A S M Ali, मुख्य दंडाधिकारी एस बी पवार, प्रबंधक विजय सोनटक्के, अधीक्षक ए आर खासडे समेत न्यायालय के तमाम अधिकारी और कर्मचारीगण उपस्थित थे। मुंबई उच्च न्यायालय की Nagpur खंडपीठ में बहत्तरवां गणतंत्र दिवस हर्षोल्लास से मनाया गया। Nagpur खंडपीठ के प्रशासन प्रबंधक संजय भारुका ने ध्वजारोहण किया। इस अवसर पर प्रबंधक अमित जोशी, उप प्रबंधक योगेश रहांगडाले, उप प्रबंधक चंद्रपाल बलवानी, उप प्रबंधक अकबर हुसैन, फैजल कश्मीरी, विलास पुंडलिक, गौरी वेंकटरमन, उच्च न्यायालय बार एसोसिएशन के अध्यक्ष Atul Pandey, P S Chauhan, Sharad Bhattad, N S Deshpande, Amol Jaltare, Gopal Sawai, वरिष्ठ अधिकारी एवं कर्मचारीगण उपस्थित थे। Vidarbha handicraft artisans welfare association Nagpur द्वारा Nagpur अर्बन हाट गंगानगर हजारी पहाड़ में बुधवार को गणतंत्र दिवस के अवसर पर ध्वजारोहण कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में अमित कुमार, विकास आयुक्त हस्तशिल्प कार्यालय, विक्रम ग्वालवंशी, नगर सेवक प्रभाग बारह, हजारी पहाड़ द्वारा सुबह साढ़े दस बजे ध्वजारोहण किया गया। ध्वजारोहण के पश्चात वृक्षारोपण भी किया गया। इस अवसर पर संस्था के सहसचिव Zafar Ahmed, Abdul Razzaq Sheikh, Preeti Pethe, Ashok sir, Praveen sir, Sadanand Pandey, Gauri Shankar sir, Saiba Sheikh, Prabha madam, Shyamlata madam, संस्था के सभासद परिसर के महिलाएं, पुरुष व हस्तशिल्प कारीगर उपस्थित थे। ध्वजारोहण कार्यक्रम का आयोजन कोविड प्रोटोकॉल के अनुसार किया गया। कार्यक्रम के पश्चात नाश्ते का आयोजन किया गया और बच्चों में पतंगे वितरित की गई। इस तरह संस्था द्वारा हर्षोल्लास और उत्साह से गणतंत्र दिवस मनाया गया।
गणतंत्र दिवस के अवसर पर बुधवार को महल स्थित राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के केंद्रीय कार्यालय में राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया। Nagpur महानगर के संघ चालक राजेश लोया ने तिरंगा फहराया। कोविड प्रोटोकॉल को मद्देनजर रखते हुए सीमित संख्या में आरएसएस पदाधिकारी, कार्यकर्ता और कुछ पुलिसकर्मियों की मौजूदगी में कार्यक्रम संपन्न हुआ। बुधवार को डॉक्टर हेडगेवार स्मारक समिति द्वारा स्मृति मंदिर परिसर रेशिमबाग में गणतंत्र दिवस समारोह का आयोजन किया गया। इस अवसर पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के विदर्भ प्रांत सहकार्यवाह अतुल मोघे ने तिरंगा फहराया। इस अवसर पर विदर्भ प्रांत संघचालक राम हरकरे, महानगर सह संघचालक श्रीधर गाड़गे आदि मान्यवर उपस्थित थे। अहिंसा वाटिका आचार्य श्री विद्यासागर महाराज ऑक्सीजन जोन इतवारी में गणतंत्र दिवस के अवसर पर बुधवार सुबह साढ़े नौ बजे ध्वजारोहण व राष्ट्रगान का आयोजन किया गया। भारत माता की तस्वीर एवं आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज की तस्वीर के सामने दीप प्रज्वलन कर उन्हें नमन किया गया। प्रमुख अतिथि के तौर पर Nagpur महानगर पालिका के स्वास्थ्य समिति अध्यक्ष एवं नगर सेवक संजय महाजन उपस्थित थे। इस अवसर पर दिगंबर जैन परिवार मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष दिनेश जैन, महावीर यूथ क्लब के केंद्रीय सचिव एवं भाजपा जैन प्रकोष्ठ महाराष्ट्र सरचिटनीस प्रशांत मानेकर जैन, अहिंसा वाटिका के संरक्षक संतोष जैन ठेकेदार अनिल जैन, अहिंसा वाटिका के दीपक जैन, अरविंद जैन, अरुण जैन, बबलू जैन, शैलेंद्र जैन, विनोद कुमार जैन, राजेश जैन, प्रदीप जैन, विशाल मानेकर, सिद्धांत नखाते, प्रदीप सवाने, संजय पांडवकर आदि मान्यवर उपस्थित थे। बुधवार को गणतंत्र दिन व महर्षि नाथू बाबा जयंती के उपलक्ष्य में भोई समाज पंच कमेटी द्वारा ध्वजारोहण के पश्चात रंगोली प्रतियोगिता का सफलतापूर्वक आयोजन किया गया। भोईपुरा में संपन्न इस रंगोली प्रतियोगिता में ग्रुप वन में प्रथम पुरस्कार गुंजन निर्मल गौर, द्वितीय पुरस्कार अदिति श्यामल गौर तथा तृतीय पुरस्कार प्रियांशु प्रकाश गौर तथा भावेश रवि गौर को मिला। ग्रुप टू में प्रथम पुरस्कार निहारिका नितिन गौर, द्वितीय पुरस्कार जानवी श्यामल गौर और तृतीय पुरस्कार अदिति मनोज गौर को मिला। खदानपुरा से ग्रुप वन में प्रथम पुरस्कार एकता रितेश धुरिया, द्वितीय पुरस्कार कृष्णा दिनेश गौर एवं तृतीय पुरस्कार अनन्या सोनू बाथो तथा मनीष गौर ने प्राप्त किया। ग्रुप टू में प्रथम पुरस्कार नेहा नरेंद्र गौर, द्वितीय पुरस्कार प्राची राजू गौर तथा तृतीय पुरस्कार शिक्षा अमित गौर ने प्राप्त किया। कार्यक्रम को सफल बनाने में अध्यक्ष नंदकिशोर गौर, पूर्व अध्यक्ष किशोर करतार, उपाध्यक्ष मोतीलाल गौर, सचिव प्रोफेसर राहुल गौर, कोषाध्यक्ष मनीष महेश लाल बाथो, कार्यकारिणी सदस्य राजेश पन्ना लाल गौर, महिला कार्यकारिणी सदस्य नूतन गंगोत्री, राधा गौर, संगीता करतार, अस्मिता गौर आदि ने प्रयास किया।
Nagpur मंडल मध्य रेल के मंडल रेल प्रबंधक ऋचा खरे ने बुधवार को अजनी मैदान में गणतंत्रता दिवस के अवसर पर राष्ट्रध्वज फहराया। खरे ने उपस्थित रेल अधिकारियों और कर्मचारियों को संबोधित करते हुए गणतंत्रता दिवस की शुभकामनाएं दी। उन्होंने रेल कर्मियों को उनकी उत्कृष्ट टीम वर्क, कर्तव्य के प्रति समर्पण के लिए बधाई दी और मध्य रेल द्वारा भविष्य में रेल उपयोगकर्ताओं की जरूरतों को पूरा करने की उम्मीद जताई। मंडल रेल प्रबंधक रुचा खरे ने महाप्रबंधक का संदेश पढ़कर सुनाया। Nagpur मंडल की कुछ उपलब्धियों को उन्होंने जनता तथा रेल कर्मचारियों के सामने प्रस्तुत किया। खरे ने कहा कि मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहती हूं कि कोरोना महामारी के दौरान उत्पन्न हुई विपरीत परिस्थितियों में भी आप सभी ने हिम्मत और संयम का परिचय देते हुए न सिर्फ अपने आप को और अपने परिवार को भी इस महामारी से बचाते हुए रेल का चक्का निरंतर चलाने में प्रशासन का योगदान दिया, बल्कि सक्षम रेल व्यवस्था के जरिए देश की लड़खड़ाती अर्थव्यवस्था को भी संभालने में मदद की। ये आप सभी के मेहनत का ही फल है कि इस महामारी में जहां पूरा विश्व लॉकडाउन और प्रतिबंधों में फंसा हुआ था, वहां हम सभी ने आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति करवाकर मानव सेवा में महान योगदान दिया है और अब भी सरकार नागरिकों की मदद नियमित रूप से कर रहे हैं। बढ़ते कोरोना पॉजिटिव मामलों और ओमिक्रॉन से संक्रमित मरीजों की संख्या में चिंताजनक वृद्धि Nagpur जिला प्रशासन और मनपा प्रशासन को चिंतित कर रही है। उपराजधानी में पिछले 24 घंटों में 4225 नए मामले दर्ज किए गए हैं। Nagpur शहर से ही लगभग 2928 नए मामले दर्ज किए गए हैं। वहीं छह मरीजों की मौत भी हुई है। पिछले 24 घंटों में तीन व्यक्ति कोरोना को मात देकर और स्वस्थ होकर घर वापस गए हैं। कुल मामलों में 2928 मामले Nagpur शहर से सामने आए हैं, जबकि 1176 मामले Nagpur ग्रामीण क्षेत्र से सामने आए हैं। 121 मरीज जिले के बाहर के निवासी हैं। मौतों का आंकड़ा 10,190 तक पहुंच गया है। जिले का रिकवरी रेट गिरकर बयानवे दशमलव छह सात प्रतिशत हो गया है, जबकि सक्रिय मामलों में भारी बढ़ोतरी हुई है। जिले में अब उनतीस हजार नौ सौ अठारह एक्टिव मरीज हैं। जिला प्रशासन के अधिकारियों ने सभी नागरिकों को कोरोना प्रोटोकॉल के तमाम नियमों का पालन करने और अनुशासन से रहने की अपील की है। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 2621 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर दो लाख नौ हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत 36 मामलों में 36 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है और उनसे एक लाख सैंतीस हजार सात सौ बीस रुपए का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत तीन मामलों में पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया है, उनसे उन्नीस हजार तीन सौ नब्बे रुपए का जुर्माना वसूला गया है। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से Nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने ये आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।